Hello guys, welcome to our channel Depth Study. आज फिर से हम BSc फर्स्ट semester chemistry की क्लासेस लेकर आ चुके हैं और आज हम स्टार्ट करेंगे यूनिट सेकंड। ठीक है, तो सेकंड यूनिट का आज का जो हमारा टॉपिक है वो है M.O.T यानी कि molecular orbital theory. Most most important है, आपके एग्जाम में ये आएगी ही आएगी और वो भी लॉन्ग में। ठीक है, तो लॉन्ग आपके लिए जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कर रखता है, तो आपको इस थ्योरी को बहुत अच्छे से पढ़ लेना है। बहुत आसान तरीके से आपको हम यहाँ पर लर्न भी करवा देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बताते हैं molecular orbital theory है क्या। तो सबसे पहले बात आती है कि इसको प्रपोज किसने किया और इसका एक्सटेंडेड किसने किया। तो सबसे पहले बात करेंगे इसको प्रपोज किसने किया, यानी कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जो थ्योरी है वो दी किसने। तो दो साइंटिस्ट के नेम है यहाँ पर, हुंड एंड, हुंड एंड मुलिकन। तो इन्होंने इसको प्रपोज किया और एक्सटेंडेड यानी कि इसको बताया किसने, तो जॉन्स एंड कोल्सन ने इसको एक्सटेंड किया। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। और ये जो प्रपोज्ड बाय और एक्सटेंडेड बाय है ये आपके जो हो सकता है शॉर्ट में, जो नहीं वेरी शॉर्ट आता है एक नंबर में या ऑब्जेक्टिव में, तो उसमें भी पूछ लिया जा सकता है, तो आपको पता होना चाहिए। फिर उसके बाद यह थ्योरी कोवेलेंट बॉन्ड के फॉर्मेशन को एक्सप्लेन करती है। अब ये M.O.T जो है वो है क्या, तो ये क्या करती है, ये जो कोवेलेंट बॉन्ड होता है, सह संयोजक बंध जिसको हम बोलते हैं, उसके फॉर्मेशन, फॉर्मेशन का मतलब होता है बनना, यानी जैसे कोवेलेंट बॉन्ड जब उसका फॉर्मेशन होता है किस तरीके से होता है उसको ये एक्सप्लेन करती है, यानी कि बताती है। तो इतना समझ में आपको आ गया होगा कि इसको प्रपोज किसने किया, एक्सटेंड किसने किया और ये जो थ्योरी है किसको एक्सप्लेन के लिए, एक्सप्लेनेशन के लिए बनाई गई है, कोवेलेंट के, कोवेलेंट बॉन्ड के फॉर्मेशन के लिए। अब आगे हम बताएंगे इसके क्या है अभिधारणाएं, इसकी क्या है। तो यहाँ पर लिख दिया है मेन पॉस्टुलेट्स, पॉस्टुलेट्स मीन्स होता है अभिधारणाएं। ठीक है, तो पहली आपकी यहाँ पर लिखेंगे आप पॉइंट कि जब दो एटम्स के न्यूक्लियस एक दूसरे के समीप आते हैं तो इनके एटॉमिक ऑर्बिटल्स आपस में ओवरलैप करके कोवेलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं तथा ओवरलैपिंग के बाद एटॉमिक ऑर्बिटल की आइडेंटिटी समाप्त हो जाती है और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का फॉर्मेशन हो जाता है। बहुत आसान लिखा गया है यहाँ पर। क्या है कि मान लीजिए कोई दो एटम ले लिए हमने, एटम यानी कि परमाणु, और इनके न्यूक्लियस, ये अंदर इनके न्यूक्लियस होते हैं जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। ठीक है, जब इन दोनों को हम एक दूसरे के क्या लाएंगे, पास में लाएंगे, जैसे ही ये पास में आते हैं वैसे ही क्या होता है, ओवरलैपिंग होना स्टार्ट होती है। ओवरलैपिंग का अगर हम हिंदी में बताएं तो बोलते हैं जो अतिव्यापन होता है, जैसे एक दूसरे के पास आए तो ओवरलैपिंग होने लगी। ओवरलैपिंग के कारण ही किसका फॉर्मेशन होता है, कोवेलेंट बॉन्ड का। ठीक है, यहाँ पर लिखा भी हुआ है कोवेलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन। जैसे कि मान ले एक हमने यहाँ पर हाइड्रोजन का एटम ले लिया, एक और हाइड्रोजन का एटम ले लिया, जब दोनों एक दूसरे के करीब आएंगे तो ओवरलैपिंग होगी। ओवरलैपिंग करके क्या बनाएंगे, यहाँ पर दोनों एक दूसरे के बीच एक बॉन्ड बनाएंगे जिसको हम कोवेलेंट बॉन्ड कहते हैं। उसके बाद जैसे ही जब ये ओवरलैपिंग होती है तो एटॉमिक जो ऑर्बिटल है इसकी आइडेंटिटी, आइडेंटिटी के मतलब होता है पहचान, इसकी पहचान जो है वो फिनिश हो जाती है, समाप्त हो जाती है और M.O.T. यानी कि यहाँ पर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का फॉर्मेशन, यानी कि वो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बन जाता है। तो पहला पॉइंट आपको समझ में आ गया। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि प्रत्येक मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का एक सर्टेन वेव फंक्शन, यहाँ पर आप वेव फंक्शन के बाद ब्रैकेट में इस तरीके से साई बना लें, इसको साई बोलते हैं, ठीक है, साई होता है तथा प्रत्येक wave function set of quantum number से रिलेटेड होता है। क्या कहा गया, अगर जो मॉलिक्यूल, अब यहाँ पर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बन गया है, अगर बन गया है तो इसका जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ तो फंक्शन होगा। सर्टेन का मतलब होता है निश्चित, कोई एक निश्चित फंक्शन होता है, वेव फंक्शन, जिसको हम क्या बोलते हैं, साई बोलते हैं। तो आपको यहाँ पर ब्रैकेट में लिख लेना है जिससे आप याद रखें। और ये जो वेव फंक्शन होता है वो किससे रिलेटेड होता है, तो सेट ऑफ क्वांटम नंबर से वो रिलेटेड होता है, यानी संबंधित होता है। उसके बाद थर्ड पॉइंट क्या है, प्रत्येक मॉलिक्यूलर, प्रत्येक मॉलिक्यूल ऑर्बिटल की एक डेफिनेट एनर्जी होती है जो एटम की मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की एडिशन होती है। क्या कहा गया है यहाँ पर, जो इसकी जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल होता है उसकी डेफिनेट, डेफिनेट का मतलब भी निश्चित ही होता है, सर्टेन माने भी निश्चित होता है, यानी एक निश्चित इसकी एक क्या होगी, एनर्जी होगी, यानी कि ऊर्जा होगी, और वो जो ऊर्जा होगी वो बाकी के जितने भी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स होंगे उनकी एडिशन होगी, यानी कि जोड़ होगी। जैसे कि अगर हम यहाँ पर लिख दें कोई भी, मान लीजिए हमने यहाँ पर अभी हम आपको एग्जाम्पल भी लिखवाएंगे, लिखा साई बराबर psi one plus minus psi two, ये लिखा है। तो ये जितने भी इधर एटम हम लिखेंगे, जितने भी हम यहाँ पर आगे लिखते जाएंगे ऑर्बिटल्स, उन सब की ये वाली जो चीज़ है वो क्या होगी, एडिशन होगी, यानी कि जोड़ होगी। जोड़ का निशान लगा रहे हैं इस तरीके से, ठीक है, प्लस माइनस नहीं। अगर कोई भी आप चीज़ ले लें, कितने भी आगे यहाँ पर ऑर्बिटल्स होंगे वो सभी की क्या होगी, एडिशन होगी। एडिशन का मतलब है जोड़ना, समझ में आ गया। उसके बाद देखिए फोर्थ पॉइंट है, सभी मॉलिक्यूल, सभी मॉलिक्यूलर और एटम्स में इलेक्ट्रॉन की फिलिंग कॉमन रूल्स, कौन कौन से कॉमन रूल हो सकते हैं, हुंड्स रूल, पाउली प्रिंसिपल और ऑफबाउ प्रिंसिपल के द्वारा होती है। ये सारे जो रूल हैं और प्रिंसिपल हैं ये आपने पढ़ भी रखे होंगे इलेवेंथ क्लास में, ठीक है। तो इसके बारे में अगर आपको नहीं पता है तो हमें बता सकते हैं, तो इसकी अलग से वीडियो बना देंगे, फिलहाल पता होना चाहिए, इलेवेंथ का ये टॉपिक है। फिलहाल इतना आपको बता दें कि जो इसमें अब ऑब्वियसली जब मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है या उसमें एटम है तो उसमें इलेक्ट्रॉन की फिलिंग तो होगी, इलेक्ट्रॉन तो भरे जाएंगे, लेकिन इलेक्ट्रॉन किस रूल के अकॉर्डिंग भरे जाते हैं, तो ये रूल लिख दिए, हुंड रूल, हुंड रूल्स के अकॉर्डिंग या पाउली प्रिंसिपल है या आउफबाउ प्रिंसिपल है, इसके अकॉर्डिंग जो है वो इलेक्ट्रॉन की फिलिंग होती है। तो चार पॉइंट आई होप आपको समझ में आ गए होंगे। अब हम चलेंगे इसके नेक्स्ट पॉइंट पर। फिफ्थ पॉइंट है यहाँ पर हमारा कि किसी मॉलिक्यूल के सभी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में प्रेजेंट सभी इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियस के अट्रैक्शन में रहते हैं। बहुत आसान है, जैसे कि एक न्यूक्लियस बना दिया है, इसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, सभी को पता है, और बाहर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं ना, तो वही चीज़ है, जो न्यूक्लियस है वो इन इलेक्ट्रॉनों के क्या रहेगा, अट्रैक्शन में रहेगा, अट्रैक्शन यानी कि आकर्षण में रहेगा। उसके बाद सिक्स पॉइंट, एटॉमिक ऑर्बिटल्स की overlapping linear combination of atomic orbitals के अकॉर्डिंग होती है। तो समझ में आ गया, छह पॉइंट आपको हमने समझा दिए हैं। ये पूरी M.O.T. अभी कंप्लीट नहीं हुई है। ये इसके क्या है, मोस्ट पोस्टुलेट्स है, यानी कि मुख्य अभिधारणाएं आपको लिखवा दी गई हैं और इसको प्रपोज किसने किया, एक्सटेंड किसने किया वो भी बता दिया है, किस कारण इस थ्योरी को बनाया गया वो भी बता दिया गया है। अब हम इसके एग्जाम्पल की ओर चलेंगे। तो एग्जाम्पल के रूप में हमने यहाँ पर ये देखिए लिख दिया है, जो बताया था अभी बताया था ना, एक सर्टेन वेव फंक्शन होता है M.O.T. का, तो वेव फंक्शन साई मानते हैं हम, तो साई इज इक्वल्स टू क्या ले लेंगे, psi one plus minus psi two. अब यहाँ पर साई, साई वन और साई टू है क्या, वो लिख कर दिखा दिया, वेयर यानी कि जहाँ, साई वन क्या है, atomic orbital of first atom, psi two है atomic orbital of second atom, यानी ये फर्स्ट एटम का एटॉमिक ऑर्बिटल है और ये सेकेंड एटम का एटॉमिक ऑर्बिटल है क्या, साई टू। उसके बाद यहाँ पर साई क्या है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। हमने आपको बताया था ना कि जितने भी यहाँ पर आगे एटम होंगे वो इस वाले के क्या होंगे, एडिशन होंगे, तो वही लिख दिया है। तो अगर ये हमारा जो क्या है एटॉमिक ऑर्बिटल, लेकिन जिस सबसे जुड़कर ये वाला क्या बनेगा हमारा मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अब इसको हम जो है वो, शॉर्ट में बीएमओ भी कहते हैं, तो वो हमने अगली लाइन में लिख दिया है कि साई को बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल यानी कि बीएमओ, बी यानी कि बॉन्डिंग, एम यानी कि मॉलिक्यूलर और O orbital, bonding molecular orbital भी कहते हैं। अब हमारे जो स-, अभी हमने जो आपको एग्जाम्पल बताया था वो क्या था, psi is equals to psi one plus minus psi two. अब क्या करेंगे, एक बार प्लस वाला साइन ले लेंगे और एक बार माइनस वाला ले लेंगे। तो यहाँ पर लिख दिया है इफ, इफ माने होता है यदि, psi is equals to psi one plus psi two, यानी पहले प्लस वाला सिंबल ले लिया, उसके बाद हम क्या करेंगे, दोनों ओर क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, स्क्वायर ऑन बोथ साइड्स। तो क्या हो जाएगा, साई स्क्वायर बराबर यहाँ पर psi one plus psi two का होल ऑफ स्क्वायर ये आएगा ना। फिर डायरेक्ट हमने इस फॉर्मूले को यहाँ पर ये देखिए खोल दिया है, psi, uh, psi one plus psi two का होल ऑफ स्क्वायर क्या होता है, psi one square plus psi two square plus two psi one psi two. ये कैसे आया, ये फॉर्मूला होता है, अगर आपको नहीं पता है तो बता देते, ये ए प्लस बी का जो फॉर्मूला होता है स्क्वायर का, पहले का स्क्वायर प्लस दूसरे का स्क्वायर, फिर दो लगा के दोनों को आपस में गुणा कर देते हैं, यानी A square plus B square plus two O B. तो इसी फॉर्मूले से यहाँ पर खोला गया है। अब यहाँ पर जो साई स्क्वायर आया है वो क्या है, इतना समझ में आया था साई क्या था, बीएमओ था, लेकिन साई स्क्वायर अब क्या हो जाएगा, वो बीएमओ की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बताएगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यानी कि इलेक्ट्रॉन के घनत्व को। उसके बाद ये हमारा हो गया है हमारा प्लस वाला, अब हम एक बार माइनस वाला लेंगे, तो फिर से लिख दिया इफ, ठीक है। अब माइनस वाला लेना है तो देखिए प्लस वाला माइनस वाला अगर दोनों लेंगे तो साइन साई एक जैसा हो जाएगा, तो एक जैसा ना हो तो इसलिए हमने इसके ऊपर स्टार बना दिया, ओके, यानी कॉन्जुगेट इसका उल्टा ले रहे हैं इसीलिए। तो psi star is equals to psi one minus psi two, समझा भी दिया स्टार क्यों लिया, ताकि एक दूसरे से सेम ना हो। एक बार प्लस वाला लिया तो ऐसे ही रखा, जब हमने माइनस वाला लिया तो हमने इसके ऊपर स्टार लगा दिया। सेम प्रोसेस यहाँ पर भी हमने किया है, स्क्वायर ऑन बोथ साइड किया है। साई स्टार का आपको क्या करना है, होल ऑफ स्क्वायर, और psi one minus psi two का भी क्या करना है, होल ऑफ स्क्वायर। यहाँ पर भी फॉर्मूला देखिए खोल दिया है, psi one square plus psi two square minus का टू साई वन साई टू। तो बस इसमें फॉर्मूले में बस यही डिफरेंस रहता है, यहाँ पर प्लस होता है और यहाँ पर माइनस होता है, बाकी फॉर्मूला सेम रहता है। ये जैसा था वैसे ही रहने दिया स्क्वायर करने के बाद। अब ये था हमारा क्या हो गया, ये साई स्टार जो है वो क्या है हमारा ए बी एम ओ कहलाएगा। ए बी एम ओ का मतलब है एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, ठीक है। एंटी का मतलब होता है उल्टा, क्या होता है उल्टा। ये पहले केवल साई क्या था, बी एम ओ था, यानी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अगर हम इसका उल्टा ले रहे हैं यानी माइनस वाला ले रहे हैं ना, तो स्टार लगा दिया, तो उसको दिखाने के लिए ये क्या हमारा कहलाएगा, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। तो साई स्टार स्क्वायर क्या हो जाएगा, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर की ये क्या हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को ये बताएगा। आप चाहे तो यहाँ पर एक लाइन लिख भी सकते हैं कि साई स्टार क्या है, वो ए बी एम ओ है। ए बी एम ओ का मतलब anti bonding molecular orbital. I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। अब आपको हम आगे बताते हैं। आगे आपको इस तरीके से कुछ टेबल बनानी है। ये है फर्स्ट एटॉमिक ऑर्बिटल, ये है सेकंड एटॉमिक ऑर्बिटल, ये बी एम ओ यानी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, और ए बी एम ओ का मतलब है anti anti bonding molecular orbital. अब आपने पढ़ा ही होगा जो आ, हमारे जो कोश होते हैं, उपकोश होते हैं, वो चार तरीके के होते हैं, एस पी डी एफ, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड हमने यहाँ पर एस और पी वाला लिख रखा है ऑर्बिटल्स के बारे में। तो पहला ले लिया फर्स्ट एटम में हमने फर्स्ट ए, आप इसको फर्स्ट ए बोले चाहे सेकेंड ए बोले। फिर यहाँ पर भी वन एस, इसको हम वन एस पढ़ेंगे ना, ठीक है। आप चाहे तो इसे फर्स्ट एस बोल सकते हैं, फिलहाल वन एस है ये। हमने यहाँ पर फर्स्ट एटॉमिक ऑर्बिटल में वन एस ले लिया है ऑर्बिटल, और इसमें भी वन एस ले लिया है। और वन एस और वन एस क्या हो जाएगा, सिग्मा वन एस। कैसे हुआ, इस तरीके से जो निशान बना है इसको पढ़ते हैं सिग्मा। क्या पढ़ते हैं, सिग्मा, ठीक है। अभी आगे आपको ये जो मिलेगा इसको पढ़ते हैं पाई। दो तरीके के बॉन्ड होते हैं ना, सिग्मा और पाई बॉन्ड। तो सिग्मा बॉन्ड जो होते हैं वो कौन कौन बनाते हैं, एस और हमारा जो पी के जो हमारा जेड वाला है, पी जेड। पी में क्योंकि तीन होते हैं ना, तीन इस तरीके से बॉक्सेस बनाते हैं हम, और इसमें छः इलेक्ट्रॉन्स बनाते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, एक होता है पी एक्स, एक होता है पी वाई और एक होता है पी जेड। तो ये जो जेड वाला है ये सिग्मा बॉन्ड बनाता है, बाकी ये जो एक्स और वाई वाले हैं ये दोनों ही पाई बॉन्ड बनाते हैं। अभी सिग्मा पाई क्या है, अगर सिंगल बॉन्ड होता है तो वो सिग्मा होता है, डबल बॉन्ड होता है तो उसमें एक सिग्मा एक पाई होता है, अगर ट्रिपल बॉन्ड होता है तो उसमें एक सिग्मा और दो पाई होते हैं। ये तो पढ़ा ही होगा, बॉन्ड तो पढ़े ही होंगे। फिर उसमें ये जो सिग्मा और पाई वाला कॉन्सेप्ट भी हमने आपको समझा दिया है। अब एस ऑर्बिटल है तो ये याद रखें, एस ऑर्बिटल में हमेशा सिग्मा बॉन्ड होता है। अब ये ए बी एम ओ यानी उसका उल्टा, तो हमने स्टार लगा दिया, सिग्मा स्टार वन एस। उसके बाद टू एस लिया तो यहाँ पर भी टू एस, तो ये सिग्मा टू एस हो जाएगा, यहाँ पे sigma star two S. Star ये बता रहा है कि ये एंटी है उसका, यानी कि उल्टा। उसके बाद यहाँ पर टू पी जेड, अगर यहाँ पर जेड है पी जेड तो वो होता है सिग्मा बॉन्ड, और अगर यहाँ पर एक्स और वाई है पी में तो वो होता है हमारा पाई बॉन्ड, ठीक है।
अब यहाँ पर देखिए वही लिखा है, अगर टू पी जेड है टू पी जेड तो वो क्या ए बी एम ओ में होगा, सिग्मा टू पी जेड, और इसमें sigma star two P Z. उसके बाद अगला आगे हम देखें तो two P X, two P X sigma, यहाँ पर पाई टू पी एक्स हो गया, अभी बताया एक्स और वाई में पाई लग जाता है, यहाँ पर पाई स्टार हो जाएगा। ऐसी two P Y, two P Y, यहाँ पर पाई टू पी वाई और यहाँ पर pi star two P Y. तो पूरी टेबल को हमने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। अब चलिए आगे बताते हैं। आगे यहाँ पर आपको मिलेगी एनर्जी। आपको जैसे कि साथ में अगर ये लॉन्ग में क्वेश्चन अगर ये आता है तो केवल आपसे ये नहीं कहा जाएगा कि आप molecular orbital theory को एक्सप्लेन करिए, साथ में आपसे किसी ना किसी का एनर्जी लेवल डायग्राम भी बनाने के लिए कहा जाएगा, ठीक है। किसी का भी वो हो सकता है, एच टू का, एन ओ टू पॉजिटिव का, किसी का भी हो सकता है। तो उसको बनाने के लिए आपको इस तरीके से समझना पड़ेगा कि A B M O, B M O क्या होता है वो तो समझा दिया है, अब आपको एनर्जी लेवल डायग्राम भी बनाना आना चाहिए। तो उसी के लिए हमने यहाँ पर इसमें लिखवा दिया है कि इस तरीके से कुछ एनर्जी लेवल डायग्राम बनता है। ये एनर्जी को दिखा रहा है, यहाँ पे साइड में हमने एनर्जी लिख भी दिया है। आप कुछ भी जो भी आपकी बी एम ओ होगी वो आप यहाँ पर लिखेंगे। एंटी बी एम ओ जो ए, ए बी एम ओ होता है यानी कि एंटी बॉन्डिंग molecular orbital, वो उसको यहाँ पर शो करते हैं। यहाँ पर फर्स्ट ए ओ, ए ओ का मतलब है एटॉमिक ऑर्बिटल, यहाँ पर सेकंड ए ओ लिखा जाता है। फॉर्मूला क्या होता है, फिर आगे आपसे बॉन्ड ऑर्डर निकालने के लिए कहा जाएगा, तो बॉन्ड ऑर्डर निकालने का ये फॉर्मूला होता है। हिंदी में बोलते हैं आबंध कोटि। क्या होता है, half N B minus N A. N B और एन ए क्या दिखा रहा है कि एन बी जो है वो number of electrons in B M O, ठीक है। बी से आप याद रख सकते हैं बी एम ओ, ए से ए बी एम ओ, ठीक है। बी ए एन बी के क्या दिखा रहा है, बी एम ओ की संख्या इलेक्ट्रॉनों की, और एन ए क्या दिखा रहा है, एंटी बॉन्डिंग molecular orbital के इलेक्ट्रॉनों की संख्या को बताता है। पूरा हमने आपको बता दिया है। अब थोड़ा सा और है वो भी आप समझ लीजिए यहाँ पर कि अगर कोई, अगर आप मान लिया आपने एनर्जी लेवल डायग्राम आपने निकाल लिया है किसी भी चीज़ का बनाकर, और आपसे पूछा जा रहा है बॉन्ड ऑर्डर, तो आपने फॉर्मूला भी लगा दिया है और बॉन्ड ऑर्डर भी निकाल दिया है। अगर बॉन्ड ऑर्डर का मान जो है वो एक आया है, एक का मतलब है वो वहाँ पर उसमें जो भी एलिमेंट होगा वो क्या सा होगा, सिंगल बॉन्ड उसमें होगा। अगर दो आया है तो वो डबल बॉन्ड होगा उसमें, तीन आया है तो ट्रिपल बॉन्ड होगा, और अगर ज़ीरो आया है तो मॉलिक्यूल will not exist, यानी मॉलिक्यूल एग्जिस्ट नहीं करेगा। फिर उसके बाद यहाँ पर लिख दिया है कि बॉन्ड ऑर्डर में भी फ्रैक्शनल नंबर जैसे कि 1.5, 2.5 जो आधे आधे नंबर होते हैं पॉइंटों में, वो भी हो सकते हैं। आप इसको बिल्कुल देखकर घबराए ना कि मतलब आप पूरी होल नंबर ही आएगा, ऐसा नहीं है, कुछ फ्रैक्शनल नंबर भी आ सकते हैं पॉइंट वाले भी, ठीक है। तो I hope आपको पूरा क्लास अच्छे से समझ में आ गया होगा। M.O.T पूरी कंप्लीट करा दी है हमने, और ये लॉन्ग का टॉपिक है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इसको अच्छे से लर्न कर लेना है। और ये काफ़ी बार पूछा भी गया है, अगर आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है तो आप उसमें भी देख सकते हैं। ऐसे आगे वेस्पर थ्योरी आएगी, वो भी आपके लॉन्ग में पूछी ही जाती है, और एक लॉन्ग करना होता है, आप किसी भी लॉन्ग को चूज़ कर सकते हैं। इस लॉन्ग को आपको याद करने में प्रॉब्लम नहीं होगी, पूरे लॉन्ग को अच्छे से समझा दिया है।
और इस लॉन्ग के साथ में क्या आएगा, साथ में एनर्जी लेवल डायग्राम भी बनाने के लिए आएगा, तो आपको उसको भी सीखना पड़ेगा। वो हम आपको अगले क्लास में समझा देंगे किस तरीके से हम एनर्जी लेवल डायग्राम को बनाते हैं। तो I hope पूरा क्लास आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपसे फिर मिलते हैं एक ऐसी क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।